हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब के चैनल में। आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं, अगर आपके पास ये मोबाइल नंबर है जो कि बंद हो चुका है और उस पर कोई mail id बना हुआ था आपका, और उस mail id का आप नंबर चेंज करना चाहते हैं या फिर नया number add करना चाहते हैं, उसके बारे में बताने वाला हूँ। दोस्तों वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेशन वाला है, यहाँ पर वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। यहाँ पे आपके फ़ोन में होगा क्रोम ब्राउज़र, सीधे आप क्रोम ब्राउज़र ओपन करिएगा। अब दोस्तों यहाँ पे जैसे ही आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ आ रहा है मेरा एक mail id, और यही mail id में मैं मोबाइल नंबर चेंज करना चाहता हूँ या फिर नया मोबाइल number add करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे क्या करना होगा दोस्तों, यहाँ पे कंटिन्यू एज यहाँ पे क्लिक कर देना है। लेकिन आप अगर इस क्रोम ब्राउज़र में शुरुआत से लगे नहीं हैं तो आपको कुछ ऐसा आएगा। तो मैं फिलहाल मैं ओपन करके दिखा देता हूँ, वीज यूज विदाउट एन अकाउंट। यहाँ पे बिना अकाउंट का मैं आ गया हूँ, यहाँ पे गो पे क्लिक किया तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे कुछ ऐसा ओपन होकर के आएगा आपका क्रोम ब्राउज़र। तो यहाँ पे आपको ऊपर क्लिक करना है और जैसे ही आप इस पर सर्च बार में क्लिक करिएगा, यहाँ पे क्या करना होगा दोस्तों, यहाँ पे गूगल डॉट कॉम सर्च करना होगा आपको। जैसे ही आप गूगल डॉट कॉम सर्च करते हैं दोस्तों, कुछ ऐसा आपको इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे गूगल डॉट कॉम सर्च करिएगा और फिर दोस्तों जिस भी आपका mail id को यहाँ पे number add करना है या फिर पुराने नंबर को डिलीट करना है या फिर नया number add करना है, आपका नंबर जो है गुम हो चुका है, यहाँ पे उस mail id से यहाँ पे साइन इन होना है। यहाँ पे साइन इन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में जितना gmail id होगा यहाँ पे आपको नीचे दिखाई दे देगा। यहाँ पे देखिए दिखाई दे रहा है, यहाँ पे ये जो एरो दिखाई दे रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको और भी mail id यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा और आपके पास और भी mail id होगा तो। तो जिस भी आईडी का आपको नंबर चेंज करना है या फिर number add करना है, उस आईडी को आपको यहाँ पे ले लेना है और यहाँ पे जो कंटिन्यू एज लिखा हुआ है यहीं पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो ये साइन इन होने लगेगा, तो साइन इन इसको होने देना है। जैसे ही ये साइन इन हो जाता है दोस्तों, यहाँ पे देखिए ये साइन इन हो चुका है। फिर यहाँ पे आपका लोगो आ जाएगा। तो यहाँ पे ये जो सर्च बार दिखाई दे रहा है इस पर आपको अब क्या सर्च करना है, Google account, my Google account ये लिख दीजिएगा दोस्तों, माई गूगल अकाउंट, और सर्च कर लीजिएगा। जैसे ही आप सर्च करेंगे दोस्तों, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है W W W Google dot com Google account. ये जो लिखा हुआ है दोस्तों, यहाँ पे आपको नहीं जाना है, यहाँ पे आपको जाना है sign in Google account, my account dot Google dot com. ये जो लिखा हुआ है ना my account dot Google dot com, इस पर आपको चले जाना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे साइन इन, यहाँ पे आप पहुँच जाएंगे। यहाँ पर साइन इन तो आप पहले से ही हो गए हैं। यहाँ पे आपको my account dot Google dot com पे चले जाना है। यहाँ पे देखिए आपको कुछ ऐसा खुल करके आ जाएगा। यहाँ पे ये जो लिखा हुआ है ना पर्सनल इन्फॉर्मेशन, यहीं पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे ना, थोड़ा सा नीचे आइएगा, यहाँ पर आपका बर्थडे डेट भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, नेम भी चेंज कर सकते हैं mail id का, और यहाँ पे जेंडर भी चेंज कर सकते हैं, mail id भी आपको दिखाई दिया जाएगा। और यहाँ पे फ़ोन नंबर आ रहा है। यहाँ पे देखिए दोस्तों मेन गलती, यहाँ पे मैं फ़ोन number add नहीं की। यहाँ पे बिना फ़ोन नंबर के ये mail id बना हुआ है दोस्तों। यहाँ पे मुझे फ़ोन number add करना है। अगर आपका फ़ोन number add होगा तो यहीं पे दिखाएगा, यहाँ पे क्लिक कर देना है।
यहाँ पे मैं क्लिक किया जैसे ही तो यहाँ पे ऐड नाउ लिखा हुआ आ रहा है दोस्तों, यहीं पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे हो सकता है आपका पहले से कोई नंबर होगा तो यहाँ पे दिखाई दे देगा। तो यहाँ पे क्या करना है, आपको ऐड नाउ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे ऐड नाउ पे क्लिक कर दिया और पुराना जो नंबर है आप चाहें तो उसको डिलीट भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको पासवर्ड मांग रहा है दोस्तों, यहाँ पे पासवर्ड आपको mail id का दे देना है। जो जिस mail id को आप लॉगिन किया है ना, उस mail id का आपको यहाँ पे पासवर्ड डाल देना है। तो मैं यहाँ पे पासवर्ड डाल देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों ये जो mail id है दोस्तों, इसका पासवर्ड मैं डाल चुका हूँ यहाँ पे और नेक्स्ट पे मैं अब क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही नेक्स्ट पे मैं क्लिक क्लिक किया हूँ दोस्तों, पासवर्ड डाल के थोड़ा सा यहाँ पर लोड ले रहा है, यहाँ पे चल रहा है, आ गया दोस्तों। फिर से यहाँ पे मैं पहुँच गया। अब यहाँ पे जो आपका होगा, यहाँ पे आपका जो भी नंबर होगा उसको आप चाहें तो यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। यहाँ पे थ्री डॉट आपको दिखाई दे रहा होगा। अभी फ़िलहाल मैं ऐड करके दिखाता हूँ। ऐड नाउ पे क्लिक किया, यहाँ पे ऐड नाउ पे क्लिक किया, नया यहाँ पे आप नंबर डाल सकते हैं। यहाँ पे आपको इंडिया सेलेक्ट करना है, अगर आप इंडिया से हैं, यहाँ पे अपना यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है कंट्री। यहाँ पे कंट्री सेलेक्ट करने के बाद आपको मोबाइल नंबर डाल देना है। तो यहाँ पे मैं मोबाइल नंबर एक डाल देता हूँ। यहाँ पे मोबाइल नंबर मैं डाल दिया हूँ। यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पे जैसे ही मोबाइल नंबर डालेंगे, कीबोर्ड बंद करने के बाद दोस्तों नीचे में आपको नेक्स्ट मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है गेट कोड, नीचे में ही मिलेगा दोस्तों, नीचे में ही आपको मिलेगा गेट कोड। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है नीचे में गेट कोड, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको एक कोड मिलेगा। अब मैं कोड यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे कोड आएगा और यहाँ पे डाल देना है। यहाँ पे इंटर कोड जो दिखाई दे रहा है इस पर आपको कोड डाल देना है। जो मोबाइल नंबर डाले हुए उस पर आपको कोड आएगा। तो यहाँ पे कोड आ चुका है, कोड डाल देते हैं यहाँ पे हम जीरो सेवन एट। यहाँ पे मैं कोड अब डाल चुका हूँ दोस्तों। यहाँ पे देखिए कोड डालने के बाद यहाँ पे कोड हो गया। कोड डालने के बाद दोस्तों नीचे आइए आप, नीचे पे देखिए verify लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। verify पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए मेरा मोबाइल नंबर आ गया है। अब दोस्तों यहाँ पे जो आपका पुराना नंबर होगा उसको डिलीट कैसे करते हैं उसके बारे में बता देता हूँ। यहाँ पे वीडियो आए हैं, देखे हैं दोस्तों, तो यहाँ पे वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। यहाँ पे मैं कई चीज़ों को आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे यहाँ पे मोबाइल नंबर ऐड करने के बारे में बता दिया, मोबाइल नंबर डिलीट करने के बारे में बता ही रहा हूँ। यहाँ पे नया नंबर कैसे ऐड करते हैं, तीन चीज़ मैं आपको बता दिया हूँ। यहाँ पे देखिए इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आपको क्लिक करेंगे इस पर तो यहाँ पे आपको देखिए डिलीट का ऑप्शन मिलेगा। इससे आप क्या कर सकते हैं, अपने पुराने वाले नंबर को यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं डिलीट पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही डिलीट पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे रिमूव नंबर जो लिखा हुआ है इस पर क्लिक कर दूंगा तो मेरा ये जो नंबर है रिमूव हो जाएगा। लेकिन फिलहाल मेरा एक भी नंबर ऐड नहीं था, तो ये वाला नंबर मैं ऐड कर दिया हूँ, जिससे मैं अपना लॉगिन कर सकता हूँ अपना अकाउंट बाद में। दोस्तों वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक और चैनल पर नया तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।